इस खास रिपोर्ट के जरिए हमने आपको बताने की कोशिश की कि आखिरकार mulayam singh yadav की जो संपत्ति है उसको लेकर के ये बड़ा खुलासा आखिरकार कैसे विपक्षी दलों सहित तमाम सपा कार्यकर्ताओं के अंदर जो है एक अलग हलचल पैदा कर रही है। बहरहाल इसी पर एक सवाल बनता है जिसका स-, जिसका जवाब हमारे सहयोगी देंगे अबरार। अबरार, सवाल ये है कि जो akhileshyadav है, क्या यहाँ पर एक उत्तराधिकारी की भूमिका अब आगे जाकर के निभाएंगे? mulayam singh yadav की जितनी संपत्ति है उनकी संपत्ति करोड़ों में है, क्या akhileshyadav जो एक वक्त अपनी पत्नी से भी पैसे लेते हुए नजर आते हैं, क्या उनको ही mulayam singh yadav की पूरी संपत्ति मिलेगी या फिर परिवार में तमाम लोगों के साथ बांटी जाएगी?
देखिए, अ, जिस तरीके से आपने उत्तराधिकारी की बात की है तो अभी, अ, samajwadiparty के कर्ता धर्ता के तौर पर akhileshyadav को ही जाना जाता है और साथ ही, अ, mulayam singh yadav जब, अ, स्वस्थ थे उस समय भी, अ, तमाम जो का-, कार्यभार है वो akhileshyadav के ज़िम्मे ही थी। तो जाहिर सी बात है कि अ, अगर, अ, इस समय जो, अ, बुरी हालत है उनकी, एक तरीके से वो जूझ रहे हैं तमाम बीमारियों से, तो अगर इस तरीके की कोई, अ, दुखद घटना सुनने को मिलती है आने वाले समय में तो सीधे तौर पर, अ, तमाम जो एक तरीके से वारिस के तौर पर अगर आप देखें तो akhileshyadav ही उनके जिम्मेदार होंगे। भले ही, अ, परिवार में काक लोग इस तरीके के दावे कर सकते हैं, लेकिन, अ, लड़ाई में जीत जो है वो akhileshyadav को ही मिलेगी।
लेकिन इससे प-, पूरा परिवार नहीं टूट जाएगा अबरार?
देखिए, परिवार, अ, akhileshyadav का, यादव परिवार की बात की जाए उत्तर प्रदेश में तो एक तरीके से टूटा ही हुआ। अपर्णा यादव भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई, शिवपाल यादव विधानसभा चुनाव के बाद अलग हो गए, राष्ट्रपति चुनाव के समय उन्होंने akhileshyadav के खिलाफ जाकर के तमाम बयानबाजी की। तो, अ, पूरी तरीके से आप देखिए कि परिवार तो बिखरा ही हुआ। अब akhileshyadav की एक तरीके से जिम्मेदारी बढ़ जाएगी कि वो, अ, mulayam singh yadav, अ, जबकि, अ, इस, इस स्थिति से गुजर रहे हैं तो फिर उसके बाद पार्टी को किस तरीके से वो एकत्रित रख पाते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। mulayam singh yadav की तबीयत जो है वो लगातार बिगड़ रही है और उनकी इस बिगड़ते हालत को देख करके तमाम जो लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं वो सभी लोग उनके बारे में हर एक अपडेट जानना पसंद कर रहे हैं। और इसी बीच में एक बड़ा अपडेट हम आपके लिए लेकर के आए हैं और वो अपडेट आपको बता दें कि यहाँ पर जब, जब वो एक तरफ जो है अस्पताल में भर्ती है, दूसरी तरफ उनकी संपत्ति को लेकर के एक बड़ा खुलासा हुआ है। चलिए इस रिपोर्ट के माध्यम से आपको हम दिखाते हैं कि आखिरकार उनकी संपत्ति को लेकर के ये बड़ा खुलासा क्या है। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। samajwadiparty के संरक्षक और उत्तर प्रदेश की राजनीति का बड़ा नाम mulayam singh yadav पिछले कई दिनों से गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती है। उत्तर प्रदेश से तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके mulayam singh yadav के स्वास्थ्य में खास सुधार नहीं हुआ है। जानकारी के मुताबिक फिलहाल मुलायम को अस्पताल में वेंटिलेटर पर रखा गया है। कुछ समय पहले ही mulayam singh की दूसरी पत्नी साधना सिंह का भी निधन हुआ है। mulayam singh राजनीति से लेकर अपने पारिवारिक मामलों के लिए हमेशा से सुर्खियों में रहे। राजनीति में उनकी भूमिका अहम और दमदार रही। देश के रक्षा मंत्री के पद पर रहने वाले mulayam singh तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नियुक्त हुए।
आखिरी बार उन्होंने साल 2019 में लोकसभा चुनाव लड़ा था। राजनीति के अलग अगर उनके पारिवारिक जीवन पर गौर करें तो वो इटावा के सैफई गांव के रहने वाले हैं। इटावा मैनपुरी में यादव परिवार का दबदबा है। mulayam singh yadav का यहाँ पैतृक आवास है। चलिए जानते हैं सपा संरक्षक और यूपी के मुख्यमंत्री रहे mulayam singh yadav के पास कितनी संपत्ति है। देखिए, रिपोर्ट के मुताबिक सपा संरक्षक mulayam singh कृषि और लोकसभा से मिलने वाले वेतन के जरिए कमाई करते हैं। 2019 लोकसभा चुनाव के लिए जारी हल्फनामे के अनुसार उनके बैंक खाते में छप्पन लाख रुपए जमा है और लगभग 16 लाख रुपए की नकदी है। इसके अलावा बात कर ले तो पूर्व मुख्यमंत्री इटावा के सैफई में रहने वाले हैं। उनके पास कृषि योग्य करोड़ों की संपत्ति है। रिपोर्ट के मुताबिक मुलायम के पास सात करोड़ रुपए से अधिक की कृषि भूमि है, साथ ही दस करोड़ रुपए से ज्यादा की गैर कृषि भूमि है। सपा प्रमुख के पास एक टोयोटा कार है जिसकी कीमत लगभग सत्रह लाख रुपए से अधिक है। लगभग पचास हजार से ज्यादा कीमत का उनके पास एलिमिनेटर वाहन भी है। घर की बात करें तो mulayam singh का लखनऊ में घर है, जहां वो पत्नी साधना के साथ रहते थे। इटावा में भी उनका एक प्लॉट है। साल 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान दिए हल्फनामे के मुताबिक mulayam singh yadav के पास करीब 15 करोड़ से अधिक की संपत्ति के वो मालिक हैं। नामांकन दाखिल करते समय शपथ पत्र में उन्होंने अपनी चल अचल संपत्ति 16 करोड़ बावन लाख चौवालीस हजार तीन सौ रुपये बताई थी। हालांकि इसके पहले साल 2014 लोकसभा चुनाव में mulayam singh ने 11 करोड़ रुपए की संपत्ति की घोषणा हल्फनामे में बताई थी। यहाँ पर उनकी संपत्ति को लेकर के हमने आपको पूरा ब्यौरा दिया है। देखिए, यहाँ पर जहाँ एक तरफ देखा जा रहा है कि mulayam singh yadav की तबीयत जो है वो लगातार खराब हो रही है, उस बीच में mulayam singh yadav को लेकर के उनकी संपत्ति को लेकर के काफ़ी लोग जानना चाह रहे थे, इसीलिए हमने ये रिपोर्ट तैयार की। बहरहाल यहाँ पर उनकी संपत्ति के बाद एक सवाल है जो सबसे ज़्यादा उभर करके सामने आ रही है कि आखिरकार mulayam singh yadav की संपत्ति का अगला मालिक कौन होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर उनकी संपत्ति करोड़ों में है और ऐसे में पारिवारिक विवाद जो है वो भी चलता रहता है। तो पारिवारिक विवाद को देखते हुए यहाँ पर सबसे ज़्यादा akhileshyadav को जो है तवज्जो मिलेगा mulayam singh yadav की संपत्ति या फिर उनके किसी भी चीज़ पर जो है हक जमाने का। तो ऐसे में देखिए उनके छोटे भाई प्रतीक यादव जो है वो भी यहाँ पर अपनी तरफ से जो है बगावत करते हुए नजर आ सकते हैं। शिवपाल यादव जो बहुत समय से चुप बैठे हैं akhileshyadav के खिलाफ बोलने से लेकर, तो वो भी यहाँ पर कुछ ना कुछ बोलते हुए नजर आ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम कुल मिलाकर के बात करें तो चारों तरफ जो माहौल बना हुआ है उसमें एक बहुत बड़ी खलबली जो है वो देखने को मिल रही है कि जहाँ यहाँ mulayam singh yadav जो है अपनी ख़राब तबीयत को लेकर के अस्पताल में भर्ती हैं, डॉक्टर्स जो है लगातार उनका इलाज कर रहे हैं, बावजूद उसके अभी तक कोई स्थिरता की खबर जो है वो सामने निकल करके नहीं आ रही है। ऐसे में शिवपाल यादव हो, प्रतीक यादव हो, डिम्पल यादव हो या फिर परिवार का कोई भी सदस्य, सब एक साथ जो है वो खड़े हैं, उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। अस्पताल में लगातार जो है मिलने का सिलसिला जारी है। बावजूद उसके जब यहाँ पर संपत्ति बंटवारे की बात आएगी तो क्या यहाँ पर akhileshyadav के ऊपर तमाम परिवार के लोग जो है हावी होते हुए नजर आएंगे, या फिर akhileshyadav जैसे उन्होंने पूरी पार्टी अपने नाम कर ली, क्या वो यहाँ पर mulayam singh yadav की संपत्ति भी अपने नाम करने में सफल रहेंगे या नहीं रहेंगे? ये बहुत ही अहम सवाल है और इसी अहम सवाल के जवाब के लिए हमने अपने एक सहयोगी से बातचीत की। तो चलिए अब उस रिपोर्ट को हम आपको दिखाते हैं और जानते हैं कि आखिरकार कैसे mulayam singh yadav की संपत्ति पर इस खुलासे के बाद और अस्पताल में चल रही हलचल के बाद आखिरकार akhileshyadav या प्रतीक यादव या फिर शिवपाल यादव किसके हाथ में जो है mulayam singh yadav की संपत्ति का बागडोर जाएगा। और उसके भी पहले ये सवाल के जवाब बेहद ज़रूरी है कि जिसके हाथ में वो बागडोर जाएगा, क्या वो यहाँ पे पारिवारिक विवाद रोकने का काम करेगा या फिर उसमें और भी ज़्यादा इजाफा करेगा। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। एक तरफ mulayam singh yadav की तबीयत इतनी ज़्यादा क्रिटिकल बनी हुई है, दूसरी तरफ akhileshyadav परेशान हैं और उनके भाई सहित तमाम कार्यकर्ता जो है वो लगातार उनके लिए दुआ मांग रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि mulayam singh yadav की तबीयत जो है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। और इस बीच में उनकी संपत्ति को लेकर के ये बड़ा खुलासा हम उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और आप अपने तर्क हमें कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। फिलहाल हम मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।